Hello दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे online channel Aaradhya RAS academy में। दोस्तों, राजस्थान में आयोजित राजस्थान रीट भर्ती परीक्षा 2021 के नवीनतम पाठ्यक्रम के अनुसार Sst यानी कि सामाजिक अध्ययन के मॉडल पेपर की टेस्ट सीरीज शुरू की गई थी लेवल टू के लिए, जिसमें अपने आठ मॉडल पेपर है वो कंप्लीट हो चुके हैं। आज दोस्तों अपना इसमें नवा नंबर का मॉडल पेपर है। दोस्तों पिछले अगर आपने आठ मॉडल पेपर नहीं देखे हैं तो आप प्ले लिस्ट में जाइए, वहाँ पे आपको फोल्डर मिल जाएगा, Reet S S T model paper के नाम से वहाँ फोल्डर बना हुआ है, तो आप वहाँ जाके पिछली जो मॉडल पेपर हैं वो जरूर देखें। Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का अपना इसमें मॉडल पेपर का पहला प्रश्न है। सबसे पहले अपन बाल विकास तथा शिक्षा शास्त्र के तीस प्रश्न करेंगे। देखिए मित्रों, इसमें हेवीगेस्ट के अनुसार कौन सा किशोरावस्था का विकासात्मक कार्य नहीं है? हेवीगेस्ट के अनुसार कौन सा किशोरावस्था का विकासात्मक कार्य नहीं है? चार ऑप्शन आपके सामने दे रखे हैं। तो देखिए, अपनी शारीरिक संरचना को स्वीकारना और शरीर का प्रभावी उपयोग करना, दूसरा है सामाजिक उत्तरदायी व्यवहार को स्वीकारना और उसकी उपलब्धि करना, ठीक है, ये दोनों इसमें सही है। तीसरा देखिए, स्वयं के प्रति स्वस्थ अभिवृत्ति का निर्माण, ये दोस्तों अपना इसमें गलत हो जाएगा। ये दोस्तों किशोरावस्था का विकासात्मक कार्य है वो नहीं है हेवीगेस्ट के अनुसार, ठीक है। तीन नंबर ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। चौथा देखिए, अपने माता पिता और अन्य वयस्कों के संवेगात्मक स्वतंत्रता प्राप्त करना, तो चौथा भी इसमें सही है, ठीक है। तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। सेकंड नंबर प्रश्न इसमें देखिए, कौन सा सांवेगिक बुद्धि का घटक नहीं है? कौन सा सांवेगिक बुद्धि का घटक नहीं है? तो देखिए मित्रों, इस प्रश्न का जो राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें सांवेगिक अधिगम, ठीक है। ये दोस्तों सांवेगिक बुद्धि का घटक नहीं है। बाकी सांवेगिक प्रत्यक्षीकरण, सांवेगिक एकीकरण और सांवेगिक प्रबंधन ये बुद्धि के घटक हैं, सांवेगिक बुद्धि के घटक। तो अपना इसमें राइट आंसर तीन नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, निम्नलिखित मनोवैज्ञानिकों के समूह में से कौन सा समूह है पूर्ण रूप से क्लासिकी संज्ञानात्मक सिद्धांत से संबंधित है? निम्नलिखित मनोवैज्ञानिकों के समूह में से कौन सा समूह है पूर्ण रूप से क्लासिकी संज्ञानात्मक सिद्धांत से संबंधित है? तो इस प्रश्न का जो राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों वदाइमर कोहलर टोलमैन, वदाइमर कोहलर टोलमैन। तो अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट चार नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, बारह वर्ष से सोलह वर्ष के बच्चों के लिए हिंदी में डॉक्टर एस जलोटा ने कौन सा परीक्षण प्रतिपादित किया है? बताइए, बारह वर्ष से सोलह वर्ष के बच्चों के लिए हिंदी में डॉक्टर एस जलोटा ने कौन सा परीक्षण प्रतिपादित किया है? तो कौन सा परीक्षण प्रतिपादित किया है बताइए। तो दोस्तों वो है इसमें अशाब्दिक बुद्धि परीक्षण, अशाब्दिक बुद्धि परीक्षण। एक नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, जो ज्ञान केवल हमारे तर्क पर आधारित होता है उसे कहते हैं।
जो ज्ञान केवल हमारे तर्क पर आधारित होता है उसे कहते हैं, तो दोस्तों उसे क्या कहते हैं? तो उसे कहते हैं प्रागनुभव ज्ञान। क्या कहते हैं? प्रागनुभव ज्ञान। एक नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। सिक्स नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, कक्षा कक्ष शिक्षण में एक छात्र पीछे की सीट पर बैठता है तथा बाहर की ओर देखता रहता है, शिक्षक को इसके लिए क्या करना चाहिए? कक्षा कक्ष शिक्षण में एक छात्र पीछे की सीट पर बैठता है तथा बाहर की ओर देखता रहता है, शिक्षक को इसके लिए क्या करना चाहिए? तो शिक्षक को क्या करना चाहिए? तो दोस्तों छात्र के साथ उचित संप्रेक्षण स्थापित किया जाए, ठीक है, ये करना चाहिए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अपना इसमें चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, कौन से बालक बौद्धिक रूप से भिन्न बालकों से संबंधित नहीं है? कौन से बालक बौद्धिक रूप से भिन्न बालकों से संबंधित नहीं है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों विकलांग बालक। चार नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, विकलांग बालक। आठ नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, अधिगम के लिए आकलन की प्रक्रिया कब से कब तक चलती है? अधिगम के लिए आकलन की प्रक्रिया कब से कब तक चलती है? तो कब से कब तक चलती है? तो ये चलती है दोस्तों अधिगम प्रारंभ होने से अंत तक, अधिगम प्रारंभ होने से अंत तक। तो अपना इसमें एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें देखिए डिस्कूलिंग सोसाइटी किसकी रचना है? बताइए, डिस्कूलिंग सोसाइटी किसकी रचना है? तो ये किसकी रचना है? तो ये रचना है दोस्तों इवान इलिच की, इवान इलिच की। तो अपना इसमें राइट आंसर दो नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा, इवान इलिच। नेक्स्ट आगे देखिए दस नंबर का प्रश्न देखिए इसमें बालकों में तर्क और समस्या समाधान की शक्ति का विकास होता है। बालकों में तर्क और समस्या समाधान की शक्ति का विकास होता है तो वो होता है दोस्तों बारहवें वर्ष में। तो अपना इसमें राइट आंसर एक नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा, बारहवें वर्ष में। आगे देखिए, संगठित व्यक्तित्व कहते हैं जिसमें पक्ष का विकास हुआ हो। संगठित व्यक्तित्व कहते हैं जिसमें पक्ष का विकास हुआ हो, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों सामाजिक पक्ष, मानसिक पक्ष और संवेगात्मक पक्ष। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी, ठीक है। तो इसका चार नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। बारह नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, शिक्षक को बाल्यावस्था एवं किशोरावस्था में शारीरिक एवं मानसिक विकास की विशेषताओं एवं उनके प्रभावक कारकों का ज्ञान होना आवश्यक है, क्योंकि शिक्षक को बाल्यावस्था एवं किशोरावस्था में शारीरिक एवं मानसिक विकास की विशेषताओं एवं उनके प्रभावक कारकों का ज्ञान होना आवश्यक है, क्योंकि, क्योंकि, क्योंकि इससे अधिगम सरल हो जाता है, क्योंकि इससे अधिगम सरल हो जाता है। तो अपना इसमें एक नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। तेरह नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, संविधान की किस धारा के अंतर्गत चौदह वर्ष तक की आयु के बच्चों को मुफ्त एवं अनिवार्य शिक्षा प्रदान करने का प्रावधान किया गया है? बताइए दोस्तों, संविधान की किस धारा के अंदर, यहाँ पे छियासीवां संविधान संशोधन तो ठीक है, लेकिन यहाँ पर ये पूछा है कि धारा कौन सी है वो, ठीक है। संविधान के किस धारा के अंतर्गत चौदह वर्ष तक की आयु के बच्चों को मुफ्त एवं अनिवार्य शिक्षा प्रदान करने का प्रावधान किया गया है? तो ये किया गया है दोस्तों पैंतालीस, धारा पैंतालीस में। तो इसका राइट आंसर चार नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, कौन सा व्यक्ति मनचाही युक्ति से प्रेम में असफल होने पर पशु पक्षियों से प्रेम करने लगता है? बताइए कि व्यक्ति द्वारा किस रक्षा युक्ति को अपनाया गया है? बताइए कौन, यहाँ पे देखिए कौन सा व्यक्ति मनचाही युक्ति से प्रेम में असफल होने पर पशु पक्षियों से प्रेम करना लगता है? बताइए कि व्यक्ति द्वारा किस रक्षा युक्ति को अपनाया गया है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अन्यारोपण, ठीक है, अन्यारोपण। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है, अन्यारोपण रक्षा युक्ति को अपनाया गया है। आगे देखिए इसमें निषेधात्मक समायोजन का अर्थ है, निषेधात्मक समायोजन का अर्थ है तो क्या है? तो दोस्तों वो है अनुक्रिया न करके सीखना, अनुक्रिया न करके सीखना। तो इसमें एक नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, प्रतिभावान बालक की विशेषता होती है, प्रतिभावान बालक की विशेषता होती है। तो यहाँ पे देखिए अध्ययन की योग्यता, निर्देशन की कम आवश्यकता, उच्च बुद्धि लब्धि एवं नेतृत्व की क्षमता। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी, चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। सत्रह नंबर का प्रश्न है इसमें देखते देखिए व्यक्तित्व व्यक्ति के चरित्र, स्वभाव, बुद्धि और शारीरिक बनावट का थोड़ा बहुत ऐसा स्थायी और स्तर संगठन है जो वातावरण के साथ उसके अपूर्व समायोजन को निर्धारित करता है। उपयुक्त कथन में से निम्न में से किससे संबंधित है? बताइए। दोबारा देखिए, व्यक्तित्व व्यक्ति के चरित्र, स्वभाव, बुद्धि और शारीरिक बनावट का थोड़ा बहुत ऐसा स्थायी और स्तर संगठन है जो वातावरण के साथ उसके अपूर्व समायोजन को निर्धारित करता है। उपयुक्त कथन है वो निम्न में से किससे संबंधित है? तो दोस्तों ये किससे संबंधित है? तो ये संबंधित है दोस्तों आईजेंक से। तो अपना इसमें दो नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए, असंगठित घर से आने वाला बच्चा सबसे अधिक कठिनाई का अनुभव करेगा। असंगठित घर से आने वाला बच्चा सबसे अधिक कठिनाई का अनुभव करेगा। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों सुनिर्मित पाठों में। तो अपना इसमें एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा सुनिर्मित पाठों में। उन्नीस नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, मंद बुद्धि माता पिता की संतान मंद बुद्धि तथा प्रखर माता पिता की संतान तीव्र बुद्धि वाली होती है, यह कथन है। मंद बुद्धि माता पिता की संतान मंद बुद्धि तथा प्रखर माता पिता की संतान तीव्र बुद्धि वाली होती है, यह कथन है। तो दोस्तों यह कथन है ये किसका है? तो दोस्तों ये कथन है गे गो, गोडार्ड का। किसका कथन है ये? गोडार्ड का। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें एक नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा गोडार्ड। नेक्स्ट बीस नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए दोस्तों, देखिए व्यक्तित्व मापन की किस विधि में किसी समूह के व्यक्तियों में से पहली पसंद का व्यक्ति चुनने के लिए कहा जाता है? व्यक्तित्व मापन की किस विधि में किसी समूह के व्यक्तियों में से पहली पसंद का व्यक्ति चुनने के लिए कहा जाता है? तो दोस्तों किसे कहा जाता, बताइए वो विधि कौन सी है वो बताना है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों समाजमिति। चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा समाजमिति। नेक्स्ट, किसमें स्नेह, दया, ममता, लज्जा आदि गुणों आदि सॉरी आदि गुण है वो अधिक होते हैं? किसमें स्नेह, दया, ममता, लज्जा आदि गुण अधिक होते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों स्त्रियों में। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। बाईस नंबर प्रश्न इसमें देखिए, प्रेरणा छात्र में रुचि उत्पन्न करने की कला है। अधिगम में अभिप्रेरणा के महत्व को दिग्दर्शित करने वाला यह कथन है। बताइए, प्रेरणा छात्र में रुचि रुचि उत्पन्न करने की कला है। अधिगम में अभिप्रेरणा के महत्व को दिग्दर्शित करने वाला यह कथन है। तो दोस्तों ये कथन है वो किसका है? तो ये थॉमसन का कथन है। तो अपना इसमें एक नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा थॉमसन का। आगे देखिए, जब शरीर के एक अंग को दिया गया प्रशिक्षित भविष्य में उपयोगी सिद्ध हो तो वह कहलाता है। जब शरीर के एक अंग को दिया गया प्रशिक्षण भविष्य में उपयोगी सिद्ध हो तो वह कहलाता है। तो वह क्या कहलाता है? तो दोस्तों वो कहलाता है इसमें एक पक्षीय अंतरण। तो अपना इसमें चार नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। चौबीस नंबर प्रश्न इसमें देखिए, गणित का सीखा हुआ ज्ञान भौतिक विज्ञान में, सॉरी यहाँ पे देखिए, गणित का सीखा हुआ ज्ञान भौतिक विज्ञान सीखने में सहायक होता है। यह अधिगम स्थानांतरण कहलाता है। बताइए कौन सा अधिगम स्थानांतरण कहलाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों धनात्मक स्थानांतरण कहलाता है। एक नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट, किस यहाँ पे देखिए, किस नियम के अनुसार वर्ण संकर प्राणी, किस नियम के अनुसार वर्ण संकर प्राणी या वस्तुएँ अपने सामान्य अथवा मौलिक रूप से यानी कि मौलिक रूप की अग्रसर होती है? बताइए ये नियम कौन सा है? वर्ण संकर प्राणी या वस्तुएँ अपने सामान्य अथवा मौलिक रूप की ओर अग्रसर होती है, तो वो दोस्तों नियम है कौन सा? तो वो है इसमें मेंडल का नियम। तो इसमें एक नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा मेंडल का नियम। छब्बीस नंबर प्रश्न इसमें देखिए, मेंडल ने किस पर प्रयोग किए? मेंडल ने किस पर प्रयोग किए? तो दोस्तों चूहे व मटर पर प्रयोग किए। तीन नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा चूहे व मटर पर। आगे देखिए, बालक अपने को अति विशाल संसार में पाता है। बालक अपने को अति विशाल संसार में पाता है और उसके बारे में जल्दी से जल्दी जानकारी प्राप्त करना चाहता है। यह कथन है ये किसका है? तो दोस्तों ये कथन है किसका है? तो ये स्ट्रेंग का कथन है। तो अपना इसमें एक नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा, स्ट्रेंग का ये कथन है। अट्ठाईस नंबर प्रश्न इसमें देखिए, किशोरावस्था में आने वाली समस्याओं में से नहीं है।
किशोरावस्था में आने वाली समस्याओं में से नहीं है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों नए सामाजिक संबंधों को स्थापित नहीं करना। नए सामाजिक संबंधों को स्थापित नहीं करना, तो इसमें चार नंबर का ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए, किस अवस्था में आते आते बालक की संवेगात्मक स्थिति में सामाजिकता का भाव शामिल हो जाता है? किस अवस्था में आते आते बालक की संवेगात्मक स्थिति में सामाजिकता का भाव शामिल हो जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों बाल्यावस्था। एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा बाल्यावस्था। तीस नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, शिक्षक को बालक के चरित्र निर्माण में योग देने के लिए किस विधि को अपनाना चाहिए? बताइए, शिक्षक को बालक के चरित्र निर्माण में योग देने के लिए किस विधि को अपनाना चाहिए? तो किस विधि को अपनाना चाहिए? तो देखिए, बालक की मूल प्रवृत्तियों का दमन न करके बालक के अच्छे विचारों, इच्छाओं एवं प्रवृत्तियों को प्रोत्साहन करके बालक को नियमित रूप से नैतिक शिक्षा देकर, ठीक है। तो ये दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा चार नंबर का ऑप्शन उपरोक्त सभी, ठीक है। ये तीस क्वेश्चन हैं, ये दोस्तों अपन ने बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र के कर लिए हैं, ठीक है। अब अपन तीस क्वेश्चन है वो दोस्तों हिंदी के करेंगे, यानी कि भाषा फर्स्ट अपन हिंदी ले रहे हैं, ठीक है। देखिए मित्रों यहाँ पर देखिए, विच्छेद का संधि विच्छेद है, तो दोस्तों विच्छेद का जो संधि विच्छेद है वो क्या हो जाएगा? तो दोस्तों we plus छेद, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा we plus छेद, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आ, तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए दोस्तों अपना इसमें निम्नलिखित में से कौन सी कृति प्रबंध काव्य है? बताइए, निम्नलिखित में से कौन सी कृति प्रबंध काव्य है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें रामचरितमानस। तो अपना इसमें एक नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा रामचरितमानस। आगे देखिए, नाक में दम कर देना मुहावरे का अर्थ बताएं। नाक में दम कर देना मुहावरे का अर्थ बताएं। तो दोस्तों कौन सा मुहावरा हो जाएगा? तो वो है बहुत परेशान करना। दो नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, बहुत परेशान कर देना। आगे देखिए चौंतीस नंबर प्रश्न है, साधु का स्त्रीलिंग क्या होगा? साधु का स्त्रीलिंग है वो क्या होगा? तो वो हो जाएगा दोस्तों साध्वी। तो अपना इसमें राइट आंसर दो नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा, साध्वी, ठीक है। आगे देखिए, बच्चा की भाववाचक संज्ञा होगी। बच्चा की भाववाचक संज्ञा है वो क्या होगी बताइए? बच्चा की भाववाचक संज्ञा तो वो हो जाएगा दोस्तों इसमें बचपन। क्या हो जाएगा? बचपन। चार नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। देखिए मित्रों यहाँ पर देखिए पद्यांश को पढ़कर अपने को उत्तर देना है, ठीक है। यहाँ पर देखिए, जन्म लेते हैं जगह में एक ही, जन्म लेते हैं जगह में एक ही, एक ही पौधा उन्हें है पालना, सॉरी एक ही पौधा उन्हें है पालता, रात में उन पर चमकता चांद भी, एक सी यानी कि एक ही सी चांदनी है डालता, मेघ उन पर है बरसता एक सा, एक सी उन पर हवा है बही। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए, देखिए, पर सदा ही यह दिखाता है हमें ढंग उनके एक से होते नहीं, छेद कर कांटा किसी की अंगुलियां फाड़ देता है किसी का वर वसन। फूल निज सुगंधों और निराले रंग से है सदा देती काली जी का खिला, है खटकता एक सबकी आंख में दूसरा है सोता सुर शीश पर। किस तरह कुल की बड़ाई काम दे जो किसी में हो बड़प्पन की कसर। ठीक है, अब दोस्तों यहाँ पे देखिए उपयुक्त पद्यांश का उचित शीर्षक लिखिए, तो वो क्या हो जाएगा, शीर्षक क्या हो जाएगा इसका, तो इसका शीर्षक हो जाएगा दोस्तों फूल और कांटे। तो अपना इसमें तीन नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा, फूल और कांटे। ठीक है, तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, यहाँ पौधे के किन किन अवयवों की बात हो रही है, यहाँ पौधे के किन किन अवयवों की बात हो रही है, तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें फूल और कांटे की। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा चार नंबर ऑप्शन सही उत्तर, दो और तीन इसमें सही है। आगे देखिए इसमें अड़तीस नंबर का प्रश्न है, प्रकृति किस प्रकार दोनों को समान भाव से पालती है, प्रकृति किस प्रकार दोनों को समान भाव से पालती है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों चांदनी, मेघ और हवा दोनों को समान रूप से प्राप्त होती है। तो अपना इसमें दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे उनचालीस नंबर का प्रश्न देखिए, देखिए बड़ा होने के लिए आवश्यक है, बड़ा होने के लिए आवश्यक है, तो क्या आवश्यक है, तो दोस्तों वो है बड़प्पन का भाव होना। तो इसमें तीन नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, बड़प्पन का भाव होना। ठीक है, अब दोस्तों यहाँ पर देखिए अपने को गद्यांश को पढ़कर उत्तर देना है, तो चलिए दोस्तों अपन डायरेक्ट चलते हैं चालीस नंबर क्वेश्चन में। ठीक है, यहाँ पर देखिए, हमारे सीमित संसाधनों का घोर अपव्यय हो रहा है, वाक्य का सामान्य वर्तमान काल रूप होगा। हमारे सीमित संसाधनों का घोर अपव्यय हो रहा है, इसका यानी कि इस वाक्य का दोस्तों सामान्य वर्तमान काल का जो रूप होगा वो क्या होगा, तो बताइए क्या होगा, तो वो होगा दोस्तों इसमें कौन सा, तो हमारे सीमित संसाधनों का घोर अपव्यय होता है, तो अपना इसमें एक नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, गद्यांश में आए हास शब्द का अर्थ है, गद्यांश में आए हास शब्द का अर्थ है, तो वो क्या हो जाएगा, तो वो हो जाएगा दोस्तों गिरावट। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, हास का मतलब क्या होता है, गिरावट, ठीक है, यानी कि कमी। तो अपना इसमें दो नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। बयालीस नंबर प्रश्न इसमें देखिए, निम्न में से स्त्रीलिंग शब्द है, तो स्त्रीलिंग शब्द कौन सा है, तो स्त्रीलिंग शब्द हो जाएगा दोस्तों इसमें कौन सा, तो संस्कृति है वो क्या है, तो ये स्त्रीलिंग शब्द है, तो अपना इसमें राइट आंसर एक नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, गद्यांश में आए अपकार शब्द का अर्थ है, गद्यांश में आए अपकार शब्द का अर्थ है, तो वो क्या है, तो वो है दोस्तों बुराई, तो दो नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा बुराई। आगे देखिए, पाश्चात्य पाश्चात्य अंधानुकरण से समाज दिग्भ्रमित हो रहा है, गद्यांश का यह वाक्य किस काल का है? पाश्चात्य अंधानुकरण से समाज दिग्भ्रमित हो रहा है, गद्यांश का यह वाक्य किस काल का है? तो दोस्तों यह वाक्य कौन से काल का है? तो ये अपूर्ण वर्तमान का है। तो चार नंबर का ऑप्शन इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, अपूर्ण वर्तमान का। आगे देखिए पैंतालीस नंबर का प्रश्न है, देखिए इसमें मर्यादाएं संसाधनों आदि शब्दों का एक वचन रूप होगा। मर्यादाएं संसाधनों आदि शब्दों का एक वचन रूप होगा तो वो क्या होगा? तो दोस्तों वो होगा इसमें मर्यादा संसाधन, ठीक है, मर्यादा और संसाधन ये एक वचन हो जाएगा इसका। तो अपना इसमें राइट आंसर एक नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें छियालीस नंबर का प्रश्न है, अत्यंत शब्द में उपसर्ग कौन सा है? बताइए अत्यंत शब्द में उपसर्ग कौन सा है? तो दोस्तों इसमें उपसर्ग हो जाएगा कौन सा? तो इसमें अति प्लस अंत यानी कि अति उपसर्ग हो जाएगा इसमें चार नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए शुद्ध वर्तनी है, तो दोस्तों यहाँ पे शुद्ध शब्द कौन सा है वो अपने को इसमें बताना है। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों आजीविका, आजीविका जो चार नंबर वाला जो ऑप्शन है वो इसमें बिल्कुल शुद्ध है, तो अपना इसमें चार नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अड़तालीस नंबर प्रश्न इसमें देखिए उपत्यका का अर्थ है, उपत्यका का अर्थ क्या हो जाएगा? तो दोस्तों इसका अर्थ हो जाएगा बताइए क्या? उपत्यका, देखिए उपत्यका मतलब किसको बोलते हैं? इसका प्रयोग है वो पर्वत के पास की भूमि के लिए किया जाता है, ठीक है, जिसे यानी कि उस भूमि को अपन तराई या घाटी कहते हैं। तो इस प्रश्न का जो राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें कौन सा? तो वह है पर्वत के पास की भूमि। तो अपना इसमें चार नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए भाषण के लिए उपयुक्त विशेषण होगा, भाषण के लिए उपयुक्त विशेषण होगा तो वो कौन सा विशेषण होगा? तो वो हो जाएगा दोस्तों ओजस्वी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा तीन नंबर ऑप्शन सही उत्तर ओजस्वी। आगे देखिए पचास नंबर प्रश्न है, इसमें देखिए ये जो क वर्ण का जो लास्ट वाला अक्षर है ना, ठीक है, तो यहाँ पर देखिए इसका उच्चारण स्थान होता है, बताइए न का उच्चारण स्थान होता है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो वो है दोस्तों नासिक के, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एक नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए देखो और लिखो शिक्षण विधि किसमें प्रयुक्त करते हैं? देखो और लिखो शिक्षण विधि किसमें प्रयुक्त करते हैं? तो ये प्रयुक्त करते हैं दोस्तों किसमें? तो निबंध रचना में। दो नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा निबंध रचना में। बावन नंबर प्रश्न इसमें देखिए निबंध शिक्षण का मुख्य उद्देश्य है, निबंध शिक्षण का मुख्य उद्देश्य है तो वो कौन सा है? तो वो है दोस्तों देखिए निरीक्षण शक्ति का विकास, कलात्मक लेखन क्षमता का विकास, तर्क शक्ति का विकास। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी, चार नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए निबंध कलेवर का मुख्य पक्ष है, निबंध कलेवर का मुख्य पक्ष है तो वो पक्ष कौन सा है? तो वो है दोस्तों देखिए मध्य चरण, उपसंहार, आदि चरण। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी, चार नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। चौवन नंबर प्रश्न इसमें देखिए सर्जनात्मक अभिव्यक्ति की विधा है, सर्जनात्मक अभिव्यक्ति की विधा है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें वर्णात्मक लिखित रचना, तुलनात्मक लिखित रचना, विवरणात्मक लिखित रचना। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। आगे देखिए, द्वितीय भाषा शिक्षण की विधि है, द्वितीय भाषा शिक्षण की विधि है वो कौन सी है? द्वितीय भाषा शिक्षण की विधि है वो कौन सी है? तो दोस्तों वो विधि है इसमें अनुवाद विधि। तो इसमें दो नंबर का जो ऑप्शन है वो सही उत्तर। नेक्स्ट, द्वितीय भाषा शिक्षण में महत्व देते हैं, द्वितीय भाषा शिक्षण में महत्व देते हैं तो दोस्तों बोलने पर और सुनने पर। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एक व दो, दोनों। ठीक है, आगे देखिए सत्तावन नंबर प्रश्न है, हिंदी विकास में सहायक रहे हैं, हिंदी विकास में सहायक रहे हैं। तो देखिए इसमें हिंदी के शब्द भंडार, हिंदी की विधाएं, वाक्य रचना एवं उनके सिद्धांत। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी, चार नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, व्यक्ति का सीखना निर्भर करता है, तो व्यक्ति का सीखना किस पर निर्भर करता है? तो ये निर्भर करता है दोस्तों भाषा की वर्णमाला और शुद्धता पर, भाषा की वर्णमाला और शुद्धता पर। तीन नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। फिफ्टी नाइन नंबर प्रश्न इसमें देखिए, किसी प्रदेश विशेष में बोली जाने वाली भाषा कहलाती है, किसी प्रदेश विशेष में बोली जाने वाली भाषा कहलाती है, तो वो क्या कहलाती है? वो दोस्तों क्षेत्रीय भाषा या प्रादेशिक भाषा कहलाती है। तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, शिक्षण का सिद्धांत नहीं है, बताइए शिक्षण का सिद्धांत है वो कौन सा नहीं है, ये अपने को इसमें बताना है। तो मित्रों यहाँ पर देखिए इस प्रश्न का जो राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा बताइए, तो वो हो जाएगा दोस्तों इसमें अरुचि का सिद्धांत है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ये अपन ने दोस्तों जो साठ प्रश्न हैं ये अपन ने बाल विकास तथा हिंदी भाषा फर्स्ट के कर लिए हैं। ठीक है, अब अपन दोस्तों इसमें संस्कृत के प्रश्न करेंगे तीस। ठीक है, भाषा सेकंड संस्कृत। यहाँ पर देखिए, स सुरभिम सुरभिम सुमनो भरे है इति उदाहरणम अस्ति, बताइए स सुरभिम सुरभि सुमनो भरे है इति उदाहरणम अस्ति, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें यमकस्य। ठीक है, तो इसका राइट आंसर दो नंबर ऑप्शन। आगे देखिए, मां निषाद प्रतिष्ठाम त्वम गम इतस्य श्लोक है कस्मिन छंदसी अस्ति, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बताइए, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अनुष्टुप वृत्ते, अनुष्टुप वृत्ते। तो इसका राइट आंसर चार नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें देखिए अधिसिद्ध स्थानम क्रमः इति सूत्रेण क्रम संज्ञा विधीयते, राइट आंसर हो जाएगा इसका वो है दोस्तों इसमें आधारस्य, एक नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, उपसर्गेषु अंतिम उपसर्ग है कह, उपसर्गेषु अंतिम उपसर्ग है कह, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों उप। तीन नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा उप। पैंसठ नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, चिरम इति अवयवो स्तार्थो अस्ति, बताइए चिरम इति अवयवो स्तार्थो अस्ति, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों बताइए कौन सा, तो वो है इसमें विलंबे, चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। देखिए मुझे संस्कृत है वो कम आती है, आप स्क्रीन के ऊपर ज़्यादा ध्यान दीजिएगा। ठीक है, देखिए जी धातु लट लकार प्रथम पुरुष द्विवचनम अस्ति, जी धातु लट लकार प्रथम पुरुष से द्विवचनम अस्ति, तो राइट आंसर हो जाएगा इसका वो है दोस्तों अपना इसमें देखिए ज्येष्ठ है, ठीक है, ज्येष्ठ है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर, ठीक है। आगे देखिए इसमें देखिए रमा शब्द से तृतीया विभक्तया एक वचनम रूपम अस्ति, बताइए रमा शब्द से तृतीया विभक्ति एक वचनम रूपमस्ति, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें कौन सा, तो वो है रम्या, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें एक नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा रम्या, ठीक है। आगे देखिए इसमें वस धातु क्तवतु प्रत्यय योगे, बताइए वस धातु क्तवतु प्रत्यय योगे, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों उषितवान है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें एक नंबर का ऑप्शन सही उत्तर उषितवान है, ठीक है, तो इसमें दो नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए खड़ग पाणी, खड़ग पाणी है विग्रह वाक्यम कथम, तो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों खड़ग है पाणो यस्य स है, तो दो नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। सत्तर नंबर प्रश्न इसमें देखिए अच्छा प्रश्न है ये भी, देखिए देखिए इत संज्ञा विधायक है सूत्रम अस्ति, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें हलंतयम, तो इसका राइट आंसर चार नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें उपदमानीय संज्ञ को वर्णोस्तः है, उपदमानीय संज्ञ को वर्णोस्तः है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें देखिए तीन नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा प तथा फ, ठीक है, तीन नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए भूधातो लट लकारे प्रथम पुरुष है बहुवचनम, भूधातो लट लकारे प्रथम पुरुष है बहुवचनम, तो राइट आंसर हो जाएगा इसका वो है दोस्तों भविष्यंती, एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा भविष्यंती। आगे देखिए इसमें देखिए णत प्रत्यय है विधायक है सूत्रम, तो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें देखिए रिहलोणत, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए इसमें विक्रमादित्य है इतस्य विग्रह वाक्यम दर्शय, बताइए विक्रमादित्य है इत्यस्य विग्रह वाक्यम दर्शय, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें विक्रमे आदित्य इव, तो दो नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इक है स्थानीय है रुचि परे भवती, इक है स्थानीय रुचि परे भवती, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें बताइए, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा बताइए, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों यण, ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए अंतस्थ वर्णों, यहाँ पे देखिए अंतस्थ वर्ण के संति, अंतस्थ वर्ण कौन से हैं, तो यह लव है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें तीन नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें बाघ को वृक्ष पर चढ़ना नहीं आता, इसका संस्कृत में अनुवाद करना है, तो क्या हो जाएगा, तो वो हो जाएगा दोस्तों व्याघ्र से वृक्षारोहण न शक्य है, तो इसमें चार नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए इसमें दा धातो लोट लकारे मध्यम पुरुष है बहुवचनम अस्ति? बताइए। दा धातो लोट लकारे मध्यम पुरुषस्य बहुवचनम अस्ति, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें दत्त है, तो इसमें एक नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें मार्ग्य है इतस्य अस्मिन् प्रकृति प्रत्ययो स्तः, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें कौन सा, तो वो है मृज प्लस णेत, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें दो नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। ठीक है, आगे देखिए इसमें ध्रुवम पाए उपदनम, ध्रुवम पाए अपदनम उपयुक्त सूत्रेण अपाये पदस्य अर्थ अस्ति, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें विश्लेष है, तो अपना इसमें चार नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, विश्लेष है। आगे देखिए इक्यासी नंबर प्रश्न है, इसमें देखिए गृह कार्य का स्वरूप होना चाहिए, गृह कार्य का स्वरूप होना चाहिए, तो दोस्तों वो है पठन आधारित, लेखन संबंधी, मौखिक अभिव्यक्ति संबंधी, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी सभी चार नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए 82 नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए मौखिक अभिव्यक्ति संबंधी गृह कार्य के अंतर्गत कौन सा नहीं आता? मौखिक अभिव्यक्ति संबंधी गृह कार्य के अंतर्गत कौन सा नहीं आता, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो है इसमें बताइए कौन सा, तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों धार्मिक प्रशंसा, चार नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा धार्मिक प्रशंसा। आगे देखिए कक्षा में पढ़ाए गए पाठ को घर पर पढ़ने हेतु मौन वाचन किस स्तर के लिए उपयुक्त रहता है? कक्षा में पढ़ाए गए पाठ को घर पर पढ़ने हेतु मौन वाचन किस स्तर के लिए उपयुक्त रहता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें विश्वविद्यालय स्तर, चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए कठिन शब्दों को वाक्य में प्रयोग की दृष्टि से पढ़ाना किस स्तर के लिए उपयुक्त है? कठिन शब्दों को वाक्य में प्रयोग की दृष्टि से पढ़ाना किस स्तर के लिए उपयुक्त है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों प्राथमिक स्तर के लिए, तो अपना इसमें एक नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा प्राथमिक स्तर। आगे देखिए निम्नलिखित में से श्रव्य दृश्य सामग्री कौन सी है? निम्नलिखित में से श्रव्य दृश्य सामग्री कौन सी है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें लिंगवाफोन, तो अपना दो नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा लिंगवाफोन। आगे देखिए निम्न में से कौन सा कहानी शिक्षण का उद्देश्य नहीं है? बताइए निम्न में से कौन सा कहानी शिक्षण का उद्देश्य नहीं है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें कौन सा बताइए, तो वो है इसमें समय का सदुपयोग। ठीक है, ये कहानी शिक्षण का उद्देश्य है वो नहीं है, तो इसका राइट आंसर चार नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, आगे देखिए इसमें व्यंजनों का वर्गीकरण होता है, व्यंजनों का वर्गीकरण होता है तो ये होता है दोस्तों प्राणत्व के आधार पर, प्रयत्न के आधार पर, स्वर तंत्रियों के आधार पर, तो इन सभी के आधार पर होता है, तो इसका राइट आंसर उपरोक्त सभी हो जाएगा। आगे देखिए वर्णों का उच्चारण क्रम होता है, वर्णों का उच्चारण क्रम होता है, तो दोस्तों स्वर व्यंजन शब्द वाक्य, तो अपना इसमें राइट आंसर है एक नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए देखो और लिखो शिक्षण विधि किसमें प्रयुक्त करते हैं? देखो और लिखो, शिक्षण विधि किसमें प्रयुक्त करते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों निबंध रचना में। तो दो नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा निबंध रचना में। आगे देखिए, निबंध शिक्षण का मुख्य उद्देश्य है, निबंध शिक्षण का मुख्य उद्देश्य है तो वो क्या है? तो वो है दोस्तों इसमें निरीक्षण शक्ति का विकास, कलात्मक लेखन क्षमता का विकास, तर्क शक्ति का विकास। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी, चार नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब दोस्तों अपन यहाँ पर जो प्रश्न करेंगे ये दोस्तों साठ प्रश्न है वो सामाजिक अध्ययन यानी कि Sst के हैं। यहाँ पर देखिए मित्रों इक्यानवे नंबर प्रश्न है, देखिए किसने उन्नीसवीं शताब्दी में हिंदुत्व को पुनर्जीवित किया? किसने उन्नीसवीं शताब्दी में हिंदुत्व को पुनर्जीवित किया? तो किसने किया? तो ये किया दोस्तों स्वामी विवेकानंद ने। किसने? स्वामी विवेकानंद ने। तो अपना इसमें राइट आंसर एक नंबर ऑप्शन। आगे देखिए, ठगों के चरित्र सुधार हेतु किस स्थान पर एक औद्योगिक विद्यालय की स्थापना की गई? ठगों के चरित्र सुधार हेतु किस स्थान पर एक औद्योगिक विश्वविद्यालय की स्थापना यानी कि औद्योगिक विद्यालय की स्थापना की गई? ठीक है, औद्योगिक विद्यालय की स्थापना। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों जबलपुर में। तो इसका राइट आंसर एक नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा जबलपुर। 93 नंबर प्रश्न है, इसमें देखिए, इसको छोड़ दीजिए दोस्तों, 94 देखिए, देखिए निम्न में से किसे, निम्न में से किसे ग्रीको बुद्धिस्ट कहा गया है? बताइए, निम्न में से किसे ग्रीको बुद्धिस्ट कहा गया है? तो किसे कहा गया है? तो ये कहा गया है दोस्तों किसे? तो ये गांधार कला को कहा गया है। तो दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए 95 नंबर प्रश्न है, किसने कहा अंग्रेज सबसे ज्यादा घृणा भिखारी से करता है, भिखारी घृणा के पात्र हैं भी, हमें ये सिद्ध करना है कि हम भिखारी नहीं हैं। ये किसने कहा था? किसने कहा था कि अंग्रेज सबसे ज्यादा घृणा है वो भिखारी से करता है, भिखारी घृणा के पात्र हैं भी, हमें ये सिद्ध करना है कि हम भिखारी नहीं हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा यह है दोस्तों, ये कहा था लाला लाजपत राय ने। तो इसका दो नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए 96 नंबर प्रश्न है, उत्तराखंड में अशोक का शिलालेख कहाँ पर है? उत्तराखंड में अशोक का जो शिलालेख है वो कहाँ पर है? तो दोस्तों ये है कालसी में। किसमें है? कालसी में। एक नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा कालसी में है। 97 नंबर प्रश्न है, इसमें देखिए दिल्ली सल्तनत में कौन सा वंश मकबरों का युग कहलाता है? दिल्ली सल्तनत में कौन सा वंश मकबरों का युग कहलाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों लोधी वंश। तो इसका राइट आंसर एक नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा लोधी वंश। आगे देखिए, दक्षिण भारत के किस राजवंश का यह दावा था कि उसके पूर्वजों ने अयोध्या पर शासन किया था? दक्षिण भारत के किस राजवंश का यह दावा है कि उसके पूर्वजों ने अयोध्या पर शासन किया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों कल्याणी के चालुक्य। तो इसका कल्याणी के चालुक्य, तो इसमें एक नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। 99 नंबर प्रश्न है, अच्छा प्रश्न है, इसमें देखिए मुगलों के समय में भवन निर्माण की तकनीक में एक जो नवीनता आई थी वह थी पूर्व निर्मित लकड़ी के ढांचों का इस्तेमाल। उन्हें ऐसी जगह से उन्हें सॉरी यहाँ पे इन्हें एक जगह से दूसरी जगह तक ले जाने के लिए यानी कि योग्य घरों को सत्रहवीं सदी का बंगला कहा जाता था, जिसे बाद में ओंगल भारतीय भाषाओं में बंगलो नाम का चलन में आया। इस नई तकनीक का श्रेय किस मुगल बादशाह को जाता है? एक बार फिर से देखिए इस प्रश्न को। देखिए, मुगलों के समय में भवन निर्माण की तकनीक में एक जो नवीनता आई थी वह थी पूर्व निर्मित लकड़ी के ढांचों का इस्तेमाल। इन्हें एक जगह से दूसरी जगह तक ले जाने योग्य घरों को सत्रहवीं सदी में बंगला कहा जाता था, जिसे बाद में ओंगल भारतीय भाषाओं में बंगलो नाम से चलन में आया। इस नई तकनीक का जो श्रेय है वो किस मुगल बादशाह को जाता है? तो ये जाता है दोस्तों अकबर को। एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा अकबर को। आगे देखिए, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित करना है, ठीक है ठीक है। अब अपने को बताना है कि जो अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति हुई थी भारत में, वहाँ पर कौन सी क्रांति यानी कि कौन सी जगह का नेतृत्व है वो किसने किया था, वो बताना है। यहाँ पर देखिए मित्रों, अच्छा प्रश्न है। देखिए बख्त खान, ठीक है, बख्त खान ने कहाँ का नेतृत्व किया था बताइए? बख्त खान ने कहाँ का नेतृत्व किया था? तो दोस्तों बख्त खान ने किया था बरेली का नेतृत्व। कहाँ का, किसका किया था? बरेली का जो नेतृत्व है वो बख्त खान ने किया था, ठीक है। आगे देखिए मौलवी अहमदुल्ला, मौलवी अहमदुल्ला ने किया था दोस्तों कहाँ का? तो ये फैजाबाद से, फैजाबाद का नेतृत्व किया था, ठीक है। कुंवर सिंह ने, कुंवर ये तो सभी को पता होगा दोस्तों, कुंवर सिंह ने जगदीशपुर का नेतृत्व किया था और हजरत महल ने दोस्तों लखनऊ का नेतृत्व किया था। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है अपना इसमें एक चार दो तीन, एक चार दो तीन यानी कि कूट भाषा में अपना सही उत्तर हो जाएगा। इसमें एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। एक सौ एक नंबर प्रश्न है इसमें देखिए, किसने कहा सर फिरोज शाह मुझे अपराजय हिमालय जैसे लोग लगे। यहाँ पे देखिए किसने कहा सर फिरोज शाह मुझे अपराजय हिमालय जैसे लगे, तिलक महासागर की तरह लगे, जिसमें व्यक्ति आसानी से समा नहीं सकता था, खारे भी थे पर गोखले गंगा के समान मीठे व पवित्र थे, जो लोग सॉरी जो लोगों को आपस जो लोगों को अपने पास बुलाते थे। बताइए किसने कहा था ये? ऐसा किसने कहा था कि सर फिरोज शाह मुझे अपराजय हिमालय जैसे लगे, तिलक महासागर की तरह लगे, जिसमें व्यक्ति आसानी से समा नहीं सकता, खारे भी थे पर गोखले गंगा के समान मीठे व पवित्र थे, जो लोगों को आपस में यानी कि जो लोगों को अपने पास बुलाते थे। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ये किसने कहा था? तो दोस्तों ये कहा था किसने? तो ये कहा था महात्मा गांधी ने। तो इसमें तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, महात्मा गांधी ने कहा था। आगे देखिए इसमें खाकसार कौन थे? बताइए, खाकसार कौन थे? तो दोस्तों खाकसार है वो खाकी वर्दी पहने और हाथों में कुदाल लिए हुए मुसलमानों का अर्ध सैन्य संगठन था। तो इसका राइट आंसर एक नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। 103 नंबर प्रश्न है इसमें देखिए, बाबरी मस्जिद जो अयोध्या उत्तर प्रदेश में स्थित है किसके द्वारा निर्मित है? बाबरी मस्जिद जो अयोध्या उत्तर प्रदेश में स्थित है किसके द्वारा निर्मित है? तो दोस्तों ये निर्मित है किसके द्वारा? तो ये निर्मित है दोस्तों बाबर के सेनापति मीर बाकी द्वारा। बाबर के सेनापति मीर बाकी द्वारा। एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। 104 नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, किस राष्ट्रकूट शासक ने शासनकाल में एक भीषण अकाल पड़ा था? बताइए, बताइए किस राष्ट्रकूट शासक के शासनकाल में एक भीषण अकाल पड़ा था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अमोघवर्ष प्रथम। तो इसमें तीन नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, गुप्त अभिलेखों में सोने के सिक्कों के लिए प्रयुक्त दिनार शब्द निम्नलिखित में से किससे निकला है? बताइए, गुप्त अभिलेखों में सोने के सिक्कों के लिए प्रयुक्त दिनार शब्द निम्नलिखित में से किससे निकला है? तो दोस्तों ये किससे निकला है? तो ये निकला है दोस्तों लेटिन से, लेटिन भाषा के शब्द से निकला है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें तीन नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। 106 नंबर का प्रश्न है इसमें देखिए, चौवालीसवें संविधान संशोधन ने संपत्ति के अधिकार से संबंधित निम्न अनुच्छेद को समाप्त कर दिया है। तो दोस्तों कौन से अनुच्छेद को समाप्त कर दिया है चौवालीसवें अनुच्छेद संविधान संशोधन में? आप सभी को पता है संपत्ति के अधिकार को समाप्त कर दिया गया था, वो कौन से अनुच्छेद में था वो अपने को इसमें बताना है। तो दोस्तों अनुच्छेद इकतीस और अनुच्छेद उन्नीस I F को, ठीक है, तो इनको समाप्त कर दिया गया है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें तीन नंबर का जो ऑप्शन है वो बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, आगे देखिए इसमें 107 नंबर का प्रश्न है, लोकपाल संस्था, लोकपाल संस्था के सर्जन की अनुशंसा सर्वप्रथम किसके द्वारा की गई थी? लोकपाल संस्था के सर्जन की अनुशंसा सर्वप्रथम किसके द्वारा की गई थी? तो दोस्तों ये की गई थी किसके द्वारा? तो ये प्रशासनिक सुधार आयोग द्वारा। चार नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, आगे देखिए 108 नंबर का प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें और नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करते हुए सही विकल्प को अपने को क्या करना है, चुनना है कि सही विकल्प है वो कौन सा होगा। यहाँ पर देखिए दोस्तों कथन एक और कथन दो दे रखा है, अपने को बताना है कि इनमें से कौन सा कथन है वो इसमें सत्य है। ठीक है, यहाँ पर देखिए कथन एक, संशोधन के किसी प्रस्ताव को प्रारंभ करने का एकमात्र तरीका संघीय संसद के किसी एक सदन में विधेयक को प्रस्तुत करना है। कथन सेकंड है, किसी व्यक्ति विधेयक, सॉरी यहाँ पे देखिए सेकंड कथन है, किसी यदि किसी विधेयक को पारित न करने के बारे में संसद के दोनों सदनों के बीच असहमति होती है तो दोनों सदनों के संयुक्त अधिवेशन से इस गतिरोध का समाधान निकाला जा सकता है, यानी कि संयुक्त बैठक की जा सकती है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा, इसमें दोनों ही कथन है वो बिल्कुल सत्य है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नौ नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, भारतीय संघ से किसी राज्य के पृथक होने को प्रतिबंधित किया गया है। बताइए, भारतीय संघ से किसी राज्य के पृथक होने को प्रतिबंधित किया गया है तो कौन से संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा? तो ये किया गया है दोस्तों, कौन से? तो ये है संविधान के सोलहवें संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ तिरसठ द्वारा यह प्रतिबंधित किया गया है। चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए 110 नंबर प्रश्न है, संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार थे, संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार थे तो वो कौन थे? तो वो थे दोस्तों बी एन राव। एक नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, बी एन राव। आगे देखिए, भारत का प्रधानमंत्री किस प्रक्रिया से बनाया जाता है? भारत का प्रधानमंत्री किस प्रक्रिया से बनाया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों नियुक्ति। तीन नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, नियुक्ति से, यानी कि प्रधानमंत्री की नियुक्ति की जाती है राष्ट्रपति के द्वारा। आगे देखिए, विधि का शासन की संकल्पना कहाँ की संवैधानिक प्रणाली की एक विशेषता है? विधि का शासन की संकल्पना कहाँ की संवैधानिक प्रणाली की विशेषता है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें ब्रिटेन। ठीक है, ब्रिटेन से ली गई है विधि के शासन की संकल्पना। तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। यहाँ पे देखिए 113 नंबर का प्रश्न है, इसमें बताना है दोस्तों कूट भाषा में अपने को उत्तर देना है कि कौन सा पार्ट में है वो, कौन सा पार्ट है वो इसमें सही है। ठीक है, देखिए इसमें देखिए भारतीय संविधान की तृतीय अनुसूची में निम्न में से क्या उपबंधित है, यानी कि तीसरी अनुसूची में क्या उपबंधित है वो अपने को इसमें बताना है। देखिए संघ के मंत्री के लिए पद की शपथ का प्रारूप बिल्कुल सही है। ठीक है, आगे देखिए उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश द्वारा ली जाने वाली शपथ का प्रारूप, ये भी इसमें बिल्कुल सही है। भारत के राष्ट्रपति के लिए पद की शपथ का प्रारूप, ये दोस्तों अपना राष्ट्रपति की शपथ का जो प्रावधान है वो दोस्तों तीसरी अनुसूची में नहीं है। बाकी देखिए संसद के सदस्य द्वारा ली जाने वाली शपथ का प्रारूप है, ये भी दोस्तों तीसरी अनुसूची में है। तो अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा, एक दो और चार, एक दो और चार। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें तीन नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए राष्ट्रपति के वेतन और भत्ते का प्रभार है, राष्ट्रपति के वेतन और भत्ते का प्रभार है तो ये किस पर है? तो ये है दोस्तों भारत की संचित निधि पर। एक नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, भारत की संचित निधि पर। 115 नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए कटौती प्रस्ताव को किसके उपस्थान, यहाँ पे देखिए कटौती प्रस्ताव को किसके उपस्थापन के बाद पुनः स्थापित किया जा सकता है?
कटौती प्रस्ताव को किसके उपस्थापन के बाद पुनः स्थापित किया जा सकता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना रेलवे और सामान्य बजट। दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। एक, एक सौ सोलह नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए सीओ का विषैला प्रभाव होता है क्योंकि हीमोग्लोबिन के लिए इसकी बद्धता ऑक्सीजन की तुलना में होती है। सीओ का विषैला प्रभाव होता है क्योंकि हीमोग्लोबिन के लिए इसकी बद्धता ऑक्सीजन की तुलना में होती है। तो ऑक्सीजन की तुलना में दोस्तों 250 गुना अधिक होती है। दो नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा, 250 गुना अधिक। आगे देखिए, वायु प्रदूषण के विश्वसनीय संकेतक हैं। वायु प्रदूषण के विश्वसनीय संकेतक हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें लाइकेन तथा मॉस, लाइकन तथा मॉस। तो अपना इसमें राइट आंसर तीन नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, दो बड़ी घटनाएँ जिन्हें एमआईसी तथा चिर्नोबिल त्रासदी के नाम से जाना जाता है, कहाँ और कब घटित हुई, ये अपने को इसमें बताना है। बताइए मित्रों, देखिए इसमें इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? अच्छा प्रश्न है, तो वो है दोस्तों भोपाल उन्नीस सौ चौरासी, यूक्रेन उन्नीस सौ छियासी। ठीक है, तो दोस्तों मिथाइल आइसोसाइनाइट वाला है ना ये भोपाल वाला, भोपाल त्रासदी कांड उन्नीस सौ चौरासी और यूक्रेन में हुआ था दोस्तों उन्नीस सौ छियासी में। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें दो नंबर का जो ऑप्शन है वो बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट आगे देखिए, हमारे देश में नर्मदा नदी के आर पार बने बांधों जैसे टिहरी और अलमानी बांधों की ऊंचाई बढ़ाने के प्रयत्न किए जा रहे हैं। नीचे दिए गए कथनों में से कौन सा कथन है वो सही है, वो चुनना है अपने को, जिससे इस बात का संकेत मिलता है कि ऊंचाई बढ़ाने के क्या परिणाम होंगे। तो बताइए ऊंचाई बढ़ाने के क्या परिणाम होंगे, वो अपने को बताना है। यहाँ पर देखिए मित्रों, देखिए क्षेत्र के स्थलीय पादप जात और प्राणी जात पूरी तरह से नष्ट हो जाएंगे। क्षेत्र में रह रहे लोग, पालतू जानवर अव्यवस्थित हो जाएंगे। खेती के लिए उपयोगी जमीन स्थायी रूप से नष्ट हो जाएंगे। ठीक है, इससे स्थानीय लोगों को स्थायी नौकरी मिल सकेगी। ये चौथा नंबर का इसमें गलत हो जाएगा, बाकी इसमें तीन है वो इसमें बिल्कुल सही है। तो इसमें दो नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा, एक दो तीन इसमें बिल्कुल सही है। आगे देखिए दोस्तों, इसमें जीएपी का संक्षिप्तीकरण को पूरा लिखिए, यानी कि जीएपी की फुल फॉर्म क्या है वो अपने को इसमें बताना है। तो देखिए मित्रों, यहाँ पर देखिए गंगा एक्शन प्लान, यानी कि गंगा एक्शन प्लान, तो दोस्तों ये है जीएपी की फुल फॉर्म। नेक्स्ट आगे देखिए, इसमें सीबीडी निम्न में से किसका संक्षिप्त रूप है? सीबीडी निम्न में से किसका संक्षिप्त रूप है? तो किसका संक्षिप्त रूप है? तो दोस्तों कंजर्वेशन ऑफ बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी, ठीक है, इसमें देखिए कंजर्वेशन ऑफ बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी, तो इसका राइट आंसर एक नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, एक स्कूल एक वृक्ष निम्न में से किस आंदोलन का नारा है? एक स्कूल एक वृक्ष निम्न में से किस आंदोलन का नारा है? तो ये कौन से आंदोलन का नारा है? तो दोस्तों ये ग्रीन वेव का नारा है। चार तीन नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, ग्रीन वेव आंदोलन का लक्ष्य समूह है कौन है? बताइए, ग्रीन वेव आंदोलन का लक्ष्य समूह है कौन है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें बच्चे, चार नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए, पृथ्वी पर मौजूद जैव विविधता में निम्न जीव की सर्वाधिक प्रजातियां पाई जाती है। पृथ्वी पर मौजूद जैव विविधता में निम्न जीव की सर्वाधिक प्रजातियां पाई जाती है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें कीट। दो नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा कीट। आगे देखिए 125 नंबर प्रश्न है, हड्डियों का समन करने वाला व्यापक रोग इटाई इटाई सर्वप्रथम कहाँ देखा गया था? हड्डियों का समन करने वाला व्यापक रोग इटाई इटाई सर्वप्रथम कहाँ देखा गया था? तो ये देखा गया था सर्वप्रथम कहाँ पर? तो ये जापान में देखा गया था। दो नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, निम्नलिखित में से किसे फसल के तौर पर माना जाता है? निम्न में से किसे फसल के तौर पर माना जाता है? तो ये माना जाता है दोस्तों कॉफी, चाय, रबड़, इन तीनों को दोस्तों फसल के तौर पर माना जाता है। चार नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, रेगिस्तान में बादल अवक्षेप होकर क्यों नहीं बरसते? रेगिस्तान में बादल अवक्षेप होकर क्यों नहीं बरसते? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों कम आर्द्रता के कारण। तो इसका राइट आंसर चार नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए, विश्व का एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान किबुल लामजाओ कहाँ पर है? तो किबुल लामजाओ है वो कहाँ पर है? तो ये है दोस्तों कहाँ पर है? तो ये है मणिपुर में। तीन नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा, मणिपुर में है। आगे देखिए एक सौ उनतीस नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए किसी स्थान की जलवायु को किसके द्वारा निर्धारित नहीं किया जाता? बताइए, किसी स्थान की जलवायु को किसके द्वारा निर्धारित नहीं किया जाता? तो किसके द्वारा निर्धारित नहीं किया जाता? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों देखिए अक्षांश, ऊंचाई और समुद्र से दूरी, इन तीनों के द्वारा की जाती है, लेकिन रेखांश के द्वारा नहीं की जाती। तो इसका राइट आंसर तीन नंबर ऑप्शन। आगे देखिए, दक्षिण पश्चिम मानसून के तत्काल बाद बोई जाने बोई फसल को क्या कहते हैं? दक्षिण पश्चिम मानसून के तत्काल बाद बोई गई फसल को क्या कहते हैं? तो उसको बोलते हैं दोस्तों खरीफ की फसल। आगे देखिए, इसमें निम्न में से चींटी खोरा के रूप में किसे जाना जाता है? चींटी खोरा के रूप में किसे जाना जाता है? तो ये जाना जाता है दोस्तों सीलू को। तो इसमें चार नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा सीलू। 132 नंबर प्रश्न इसमें देखिए, राजस्थान में वार्षिक तापांतर कितने डिग्री सेल्सियस के बीच पाया जाता है? राजस्थान में वार्षिक तापांतर कितने डिग्री सेल्सियस के बीच पाया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों चौदह से सत्रह डिग्री। तो इसमें दो नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, राजस्थान में बेर का उत्पादन करने वाले प्रमुख जिले हैं। राजस्थान में बेर का उत्पादन करने वाले प्रमुख जिले हैं तो वो कौन से हैं? तो वो है दोस्तों इसमें अलवर, भरतपुर, धौलपुर, जयपुर, जोधपुर, श्रीगंगानगर। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी, चार नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए, दक्षिण पूर्वी पठारी प्रदेश की मुख्य नदी कौन सी है? दक्षिण पूर्वी पठारी प्रदेश की मुख्य नदी कौन सी है? तो दोस्तों वो है इसमें चंबल। तो इसमें एक नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा चंबल। आगे देखिए, खनन क्षेत्र में होने वाली आय की दृष्टि से राजस्थान का देश में कौन सा स्थान है? खनन क्षेत्र में होने वाली आय की दृष्टि से राजस्थान का देश में कौन सा स्थान है? तो कौन सा स्थान है? तो दोस्तों वो है पांचवा स्थान। तो इसमें तीन नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा, पांचवा स्थान। आगे देखिए, गरासिया जनजाति में कुंवारी स्त्रियां लाख का चूड़ा पहनती है, जबकि विवाहित स्त्रियां कौन सी चूड़ियां पहनती है? बताइए। गरासिया जनजाति में कुंवारी स्त्रियां लाख का चूड़ा पहनती है, जबकि विवाहित स्त्रियां हैं वो दोस्तों कौन सा चूड़ा पहनती है? तो हाथी दांत का चूड़ा। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा इसमें एक नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए, नातरा करने वाले पुरुष को नातरा वाली स्त्री के पीहर पक्ष को दी जाने वाली सामग्री को क्या कहते हैं? नातरा करने वाले पुरुष को नातरा वाली स्त्री के पीहर पक्ष को दी जाने वाली सामग्री को क्या कहते हैं? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें कौन सा, तो वो है उसको मायस बोलते हैं। क्या बोलते हैं? मायस बोलते हैं। तो इसका राइट आंसर दो नंबर ऑप्शन। नेक्स्ट एक सौ अड़तीस नंबर प्रश्न इसमें देखिए, टेराकोटा के निर्माण के लिए, यहाँ पर देखिए टेराकोटा के निर्माण हेतु मिट्टी को किस ताप पर पकाया जाता है? तो मिट्टी को किस ताप पर पकाया जाता है? तो ये पकाया जाता है दोस्तों 800 डिग्री सेल्सियस पर। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें 800 डिग्री पर तपाया जाता है। तो इसमें तीन नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, हाल ही में चर्चित राजस्थान के उस बांध का नाम बताइए जिसकी नींव डेढ़ किलोमीटर लंबी जल सुरंग पर टिकी हुई है। बताइए, राइट आंसर हो जाएगा इसका वो है जवाई बांध। तो इसमें एक नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, जाख बाबा की विशालकाय शुंगकालीन मूर्ति कहाँ पर स्थित है? जाख बाबा की विशालकाय विशालकाय शुंगकालीन मूर्ति कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों ये स्थित है कहाँ पर? तो ये नोह में है। दो नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा नोह है। ठीक है, आगे देखिए इसमें जिस विधि में छात्र व अध्यापक अपने विचारों का आदान प्रदान करते हैं वह विधि कौन सी है? तो वो विधि है दोस्तों विचार विमर्श विधि। दो नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए, विद्यालय प्रबंधन का सर्वाधिक महत्वपूर्ण दायित्व कौन सा है? विद्यालय प्रबंधन का सर्वाधिक महत्वपूर्ण दायित्व कौन सा है? तो वो दायित्व है दोस्तों नेतृत्व है। चार नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा नेतृत्व है। आगे देखिए, मूल्यांकन के संदर्भ में ब्लू प्रिंट क्यों तैयार किया जाता है? मूल्यांकन के संदर्भ में ब्लू प्रिंट क्यों तैयार किया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों प्रश्न पत्र निर्माण की योजना बनाने हेतु। प्रश्न पत्र निर्माण की योजना बनाने हेतु। आगे देखिए इसमें एक सौ चौवालीस नंबर प्रश्न है, इतिहास आपके अतीत आपके लिए सहायक होगा। इतिहास आपके लिए सहायक होगा। तो दोस्तों बताइए, तो देखिए अतीत की वर्तमान से तुलना करने में, वर्तमान का कैसे विकास हुआ यह समझने में, ठीक है, हमारे भौतिक और सामाजिक विश्व में गतिविधि को समझने में, तो अपना तीसरा नंबर का गलत हो जाएगा। इसमें दोस्तों कौन सा सही है? तो ए और बी है वो इसमें सही है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एक नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, सामाजिक अध्ययन शिक्षण हेतु उच्च प्राथमिक स्तर पर सबसे उपयुक्त विधि कौन सी है? तो सबसे उपयुक्त विधि है वो कौन सी है? तो वो है दोस्तों अवलोकन विधि। तो इसमें एक नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा अवलोकन विधि। आगे देखिए, प्रेरक अधिगम किस उपागम के विपरीत है? प्रेरक अधिगम किस उपागम के विपरीत है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है प्रतिपादक शिक्षण के। तो अपना इसमें तीन नंबर ऑप्शन सही उत्तर। एक सौ सैंतालीस नंबर प्रश्न इसमें देखिए, विद्यालयों में अंतर्राष्ट्रीय बंधुत्व की भावना के विकास की प्रक्रिया है। विद्यालयों में अंतर्राष्ट्रीय बंधुत्व की भावना के विकास की प्रक्रिया है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों कक्षा शिक्षण के विशेष अवसर, पाठ्यक्रम, सह शैक्षिक प्रवृत्तियां। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी, चार नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। एक सौ अड़तालीस नंबर प्रश्न इसमें देखिए, एक सामाजिक विज्ञान कक्षा में विद्यार्थी यह चर्चा आरंभ करते हैं कि विद्यालय के विद्यालय के निकट मोबाइल टावर लगना चाहिए कि नहीं। एक सामाजिक विज्ञान कक्षा में विद्यार्थी यह चर्चा आरंभ करते हैं कि विद्यालय के निकट निकट मोबाइल टावर लगना चाहिए कि नहीं। एक छात्रा कहती है कि टावर से निकलने वाला विकिरण छात्रों को बीमार कर देगा। एक छात्रा कहती है कि उस उनसे यानी कि उसने समाचारों में सुना है कि मोबाइल टावर मनुष्य को बीमार नहीं करते। एक अध्यापक के नाते आप क्या करेंगे? एक अध्यापक के नाते हैं वो आप क्या करेंगे? उन्हें इस स्थिति पर साक्ष्य एकत्रित करने के लिए अभिप्रेरित करेंगे जिससे वह स्थिति का वस्तुनिष्ठ आकलन कर सके। तो अपना इसमें एक नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, माध्यमिक शिक्षा आयोग ने सामाजिक अध्ययन को माना है। तो दोस्तों बताइए, माध्यमिक शिक्षा आयोग ने सामाजिक अध्ययन को माना है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है संग्रहित इकाई के रूप में, संग्रहित इकाई के रूप में। तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। 150 नंबर प्रश्न है इसमें देखिए, यदि एक परीक्षण को एक समूह पर दो या तीन बार प्रशासित किया जावे तथा हर बार समूह के छात्रों के अंकों में निष्ठा रहे तो उसमें विशिष्टता निहित है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों विश्वसनीयता। एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। तो मित्रों ये मैंने आज आपको जो नौ नंबर का जो मॉडल पेपर है वो कंप्लीट करवा दिया है। ठीक है दोस्तों, पिछले आठ मॉडल पेपर अगर आपने नहीं देखे हैं तो वो ज़रूर देखें। आप प्ले लिस्ट में जाइए, वहाँ पे आपको फोल्डर मिल जाएगा Reet S S T model paper के नाम से, वहाँ फोल्डर मिल, मिल जाएगा आपको। तो आप वहाँ, वहाँ जाके पिछले जो आठ मॉडल पेपर हैं उनका टेस्ट जरूर दें। और Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।